What's inside the Pokeball ये वर्ड तो आपने बहुत जगह सुना और देखा भी होगा और कई लोगों ने तो इसके ऊपर रिसर्च भी किया है और उसी वक्त शायद उनको रिसर्च करते वक्त कुछ ऐसे फोटोज देखने को मिले होंगे, है ना? पर क्या आपको पता है इसके बारे में आज तक किसी को भी कुछ नहीं पता चला है कि इसके पीछे की आखिर मिस्ट्री क्या है। लेकिन आपके भाई ने काफ़ी रिसर्च की और इसके पीछे की एक रियल मिस्ट्री आपको आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। वेल, आपने ये तो ज़रूर सोचा होगा कि इतने बड़े पोकेमॉन इतने छोटे से pokeball में कैसे आ जाते हैं। पर क्या आपने सोचा है कि जब ट्रेनर्स पोकेमॉन को pokeball में रिटर्न बुलाते हैं तो वो वहां से फिर से हील होकर वापस आते हैं? मतलब कि जब कोई भी पोकेमॉन कमजोर हो जाता है तो उसके ट्रेनर उनको pokeball में बुला लेते हैं उनको हील करने के लिए, और जब वो वापस बाहर आते हैं तो वो पूरी तरह से हील होकर बाहर आते हैं। और पोकेमॉन कार्टून देखने के वक्त आपने गौर किया होगा कि जब भी कोई भी पोकेमॉन अपने pokeball के बाहर आता है तो एक व्हाइट लाइट के थ्रू वो बाहर आता है, और जब भी वो pokeball के वापस अंदर जाता है तब वो एक रेड लाइट के थ्रू वापस अंदर जाता है। वेल, ये और कुछ नहीं, बस एक तरह की एनर्जीज है। इसका मतलब ये है कि पोकेमॉन के क्रिएटर्स ने यहाँ पर साइंस का इस्तेमाल किया है, और वो भी E is equal to M C square का। यानी कि आप एनर्जी को मैस के फॉर्म में बदल सकते हो और मैस को भी एनर्जी के फॉर्म में बदल सकते हो। अगर आप अभी भी नहीं समझे तो मैं आपको बता दूं कि जब ये पोकेमॉन अपने बॉल के अंदर जा रहे होते हैं तो वो मैस के फॉर्म से एनर्जी फॉर्म में कन्वर्ट होके जा रहे थे, जिसकी वजह से वो उस pokeball में फिट हो जाते हैं। और जब भी पोकेमॉन pokeball के बाहर वापस आते हैं तो जो एनर्जी होती है वो वापस मैस फॉर्म में कन्वर्ट होकर बाहर आती है। और अब आपके इस सवाल का जवाब मिल गया होगा कि Pokemons अपने pokeball से हील होके कैसे बाहर आते हैं, क्योंकि पोकेमॉन जब अपने pokeball से वापस बाहर आते हैं तो वो पूरे एनर्जी के फॉर्म में वापस आते हैं। इसके वजह से वो पोकेमॉन हील होकर बाहर आते हैं। और जिन्हें लगता था कि pokeball के अंदर Pokemons एक लग्जरी लाइफ जीते, तो शायद ये वीडियो देखकर उन्हें समझ आ गया रहेगा कि ऐसा कुछ भी नहीं है। पर अभी भी यहाँ एक और बात आती है, यानी कि अभी भी यहाँ पर एक और मिस्ट्री खटक रही है। कई एपिसोड में ऐश अपने पोकेमॉन से बात करता है जब वो pokeball के अंदर होते हैं, और उसका पोकेमॉन बॉल हिल कर हाँ या ना में रिएक्ट भी करता है। अब ये कैसे होता है इस पर तो कोई थियरी अवेलेबल ही नहीं है, क्योंकि साइंस की नज़र में देखा जाए तो एनर्जीज का ऐसा करना इम्पॉसिबल है। आपको क्या लगता है इस बारे में हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, और इसी वीडियो से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में।